हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
Hello, जय हिंद आप सभी को भाई। मैं Vineet Tiwari, faculty of CSAT, आपका स्वागत करता हूँ StudyIQ IAS Hindi में। एक बार सभी लोग कमेंट करके बता दीजिए कैसे हैं आप सभी लोग। और जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं रोज एक सीरीज लेके आता हूँ CSAT in 10 मिनट। वैसे 10 मिनट से ज़्यादा का ये रहती है सीरीज। इसमें मैं कुछ इंपॉर्टेंट जो PYQ के क्वेश्चंस होते हैं उनको मैं कवर कराता हूँ 10 मिनट में। अच्छा, आज की क्लास में मैं एक ऐसा क्वेश्चन लेके आया हूँ कि जिसका फॉर्मेट UPSC रिपीट कर रहा है, पिछले 2 से 3 बार से रिपीट कर रहा है, और 24 में या 25 में इस टाइप के क्वेश्चंस आने की उम्मीद है। बड़ा छोटा सा number system का क्वेश्चन है और इसको थोड़ा सा अगर आप पहले से जानते होंगे, थोड़ा सा ऑब्जर्व किए रहेंगे तो ये बड़ा ही यूनिक हो सकता है कॉन्सेप्ट। और एक नंबर या एक क्वेश्चन अगर आएगा तो आप आराम से कर सकते हो अगर पहले से फॉर्मेट आपके दिमाग में है तो। फिलहाल मैं चलिए मैं क्वेश्चन की बात करता हूं और बड़ा छोटा क्वेश्चन है, छोटा क्वेश्चन छोटा फॉर्मेट है। ये 2023 का क्वेश्चन है, 2023 में आया था, लेटेस्ट अभी इसी साल के पिछले साल के पेपर में। क्वेश्चन आपके सामने इस तरीके से कि एक्स वाई जेड के मानों के किसी भी चयन के लिए, ओके ठीक है, X Y Z X Y Z के रूप में 6 अंकों की संख्या किससे भाज्य है। बड़ा ही बेसिक सा क्वेश्चन था, ओके। कह रहा कि ये 6 अंकों की कोई संख्या और एक्स वाई जेड के किसी भी मान के लिए, किसी भी मान के लिए कोई ऐसा फिल्टर नहीं है। तो मे बी एक्स वाई जेड की वैल्यू कुछ भी मान लो, एक्स की वैल्यू अगर 2 मान लो आप, वाई की मान लो अगर 3 मान लो और जेड की वैल्यू मान लो आप 4 मान लो, ठीक है। तो नंबर कुछ इस तरीके से बन जाएगा 2 3 4 2 3 4। आप कुछ भी मान सकते हैं, इसकी जगह मान सकते हो एक्स की वैल्यू मान लो आप, कुछ लोगों का मन कर रहा होगा 5 मान लेते हैं सर, वाई की वैल्यू मान लेते हैं सर 8 मान लेते हैं और जेड की वैल्यू मान लेता हूं 2 मान लेता हूं। तो इस तरीके का नंबर बन गया 5 8 2 5 8 2। अच्छा, इस क्वेश्चन के पीछे मैं आपको बता दूं कि लॉजिक है, कुछ इंपॉर्टेंट बात है तभी मैं इसको क्लास में लेकर आया हूं, ओके। और ये लॉजिक रिपीट हुआ है और आने वाले इससे क्या क्या हो सकता है आने वाले सालों में। मान लो अगर 24 में आप पेपर देना चाह रहे हो या आप 25 में भी देना चाह रहे हो तो आपके लिए किस तरीके से ये इंपॉर्टेंट हो सकता है उस पर हम लोग काम कर रहे हैं, ठीक है, बता रहा हूं मैं, ओके। तो फिलहाल ये हमारा हो गया। एक्स वाई जेड की वैल्यू हम मान लेंगे क्या, एक्स वाई जेड की वैल्यू 2 3 4, 4 कुछ भी मान सकते हैं, तो इस तरीके का नंबर बन गया, ठीक है। अब ये इस तरीके का नंबर बन गया तो इसको कैसे कर सकते हैं जरा देखिए। अब ये, अब देखो आपको ध्यान से दिख रहा होगा कि 2 3 4 2 3 4 ऐसा है ना कि मैं ऐसा करता हूं कि 2 3 4 कॉमन लेता हूं, तो एक बार मैं डिटेल बता ही देता हूं इसको, ठीक है। अगर 2 3 4 को 2 3 4 को 2 3 4 को अगर मैं इससे डिवाइड करूं तो ये एक बार आएगा, ये 2 3 4 हो गया, ठीक है। अब ये कैंसिल हो गया, ठीक है। अब यहाँ पे फिर ऊपर से 2 आएगा, बेसिक डिवीजन मेथड, ओके। फिर अगर ऊपर से 2 आया डिवाइड नहीं हो पा रहा है, फिर अगर ऊपर से 3 आएगा तो एक और नंबर लाएंगे तो एक 0 लगाते हैं हम, तभी भी इससे ये डिवाइड नहीं हो रहा। फिर और एक और नंबर अगर लाएंगे तो एक जीरो और लगाएंगे, ठीक है, एक जीरो और लगा देंगे, ओके। तो ये फाइनली अब एक बार में डिवाइड हो गया, मतलब ये 234 हो गया, ठीक है, 234 हो गया, मतलब ये खत्म 1001 आ गया। तो कुल मिला के हम इस नंबर को लिख सकते हैं 234 गुणे 1001। अब ये इंपॉर्टेंट एक कॉन्सेप्ट बन जाएगा 1001 वाला, समझ रहे हो आप, 234। अच्छा 234 के कुछ भी होता, अगर इसमें कॉमन लेते तो 582 अगर कॉमन लेते, अगर ये मानते तो ये भी 1001 आता। अगर एक्स वाई जेड मानते, X Y Z X Y Z होता तो अब आपके दिमाग में जाएगा कि एक्स वाई जेड अगर कॉमन लेंगे तो हमारा गुणे 1001 ये भी बचेगा 1001, समझ पा रहे हो आप? तो 1001 ऐसा हो गया, क्लियर है मामला, 1001 1001। अब देखो इसमें खासियत है, इससे हमें कोई मतलब नहीं होगा एक्स वाई जेड से, ओके। हो सकता है आने वाले साल में आपका एक्स वाई जेड का भी दे दे, मान लो 3 का मल्टीपल है तो ये किससे डिवाइड होगा, इस तरीके का भी दे सकता है, ठीक है। एक्स वाई जेड तीनों तीन के मल्टीपल है, उस पर अभी हम चर्चा कर लेंगे। फिलहाल इसकी खासियत क्या है वो समझिए। इसकी खासियत है कि ये एक ऐसा नंबर है, ये एक ऐसा नंबर है कि इसका होता है seven into eleven into thirteen होता है, ठीक है, seven into eleven into thirteen. और ये आप ध्यान रखिए, एकदम याद कर लीजिए इस चीज को, सात गुणे ग्यारह गुणे तेरह का मल्टीपल होता है, या मैं ऐसा कह सकता हूं कि तीन लगातार अभाज्य संख्याओं का गुणन गुणनखंड है, ओके। तीन अभाज्य, तीन लगातार अभाज्य संख्याओं का मल्टीप्लीकेशन है, ओके। अब इनका, ठीक है, तो ये मल्टीप्लीकेशन है, तीन लगातार अभाज्य संख्याओं का मल्टीप्लीकेशन है, ओके। अब इसको ऐसे भी कह सकते हैं तीन लगातार ऐसी अभाज्य संख्या जिनका सम भी अभाज्य ही आ रहा है उनका, मतलब कई सारे तरीके से इसको हो सकता है, तो ये ध्यान रखिएगा, ठीक है। सात ग्यारह तेरह तीन लगातार अभाज्य संख्या है। फिलहाल इस क्वेश्चन का आंसर आपको समझ में आ गया होगा क्या आएगा, तो इस क्वेश्चन का आंसर आएगा सात ग्यारह तेरह आएगा, ठीक है, सेवन इलेवन थर्टीन, ओके। अब फ्यूचर में किस तरीके का क्वेश्चन पूछा जा सकता है आने वाले साल में, उस पर भी हम लोग चर्चा करेंगे। फिलहाल इसकी बात कर लीजिए, सेवन इलेवन थर्टीन हो गया, ठीक है, फिलहाल ये। अच्छा, अगर इफ एंड एल्स अगर आपको ना आता कि सर इस ये फॉर्मेट अगर पहले से ना आता तो कैसे करते थे, देखो अगर ऐसा आ गया ना कि किससे डिवाइड होगा किससे नहीं होगा, तो आप सिंपल कोई एक्स वाई जेड देखो, एक्स वाई जेड इस पे ज्यादा फोकस नहीं करना चाहिए, इसको अपनी तरफ से कोई मान रख लीजिए दो तीन चार। अब जो कंडीशन दे रखा उस हिसाब से, इसने एक्स वाई जेड के बारे में कोई कंडीशन नहीं दिया, आप कोई भी मान रख लीजिए, कोई भी नंबर रख लीजिए, ठीक है। अगर देता मान लो कि एक्स वाई जेड तीन का मल्टीपल है, तब हम सोचते कि तीन के मल्टीपल वाले नंबर रखने हैं, ओके। फिलहाल कितना हो गया तो कोई भी रख लेंगे तो यही नंबर बनेगा। अब इस नंबर को अगर ना भी होता तो इस नंबर को हम छोटा नंबर जैसे एक दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ रख सकते हैं ना, इन्हीं में से कोई रख सकते हैं, तो कोई छोटा नंबर एक दो तीन रख लीजिए, यहां से स्टार्ट कर लीजिए, दो तीन चार रखिए, ये आपको इजी रहेगा आगे भी। अब इसको इंडिविजुअल सात से भी डिवाइड करेंगे, ग्यारह से भी डिवाइड करके और सत्रह तेरह से भी डिवाइड करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा, ठीक है।
डन है मामला, ओके। 11 का रूल हमने, मैंने आपको बताया था कि एक डिजिट छोड़ के एक डिजिट सर्कल करिए, एक डिजिट छोड़ के अगले को सर्कल, एक छोड़ के अगले को सर्कल, एक छोड़ के अगले को सर्कल, सर्कल वाले नंबर को ऐड करेंगे, ओके। तो ये चार दो छः और तीन सात हो गया, चार दो छः और तीन नौ हो गया, और यहाँ पर नॉन सर्कल वाले नंबर नौ माइनस नौ जीरो आ जाता है। ये करने के बाद जीरो आ गया तो वो ग्यारह से नंबर डिवाइड होता है, या ये मैंने आपको बताया है क्लास में, या ग्यारह आता है तो भी होता है। फिलहाल आप अलग से भी डिवाइड कर सकते हैं, मैं अभी यहाँ डिवीजन मेथड्स बताने नहीं आया हूं, ओके। क्या किया मैंने कि ऐसा अगर नंबर आया जैसे इसमें एक्स वाई जेड अगर कॉमन लेंगे तो एक हज़ार एक बचेगा, अगर एक्स वाई जेड की कुछ वैल्यू मान लेंगे अगर ऐसा होगा तो इसमें अगर पाँच सौ बारह कॉमन एक हज़ार एक बचेगा, अगर ये माना होगा तो एक हज़ार एक बचेगा। क्या होगा, दो तीन चार गुणे एक हज़ार एक बचेगा, ठीक है। और एक हज़ार एक ऐसा नंबर है कि जिसका मल्टीप्लीकेशन सात गुणे ग्यारह गुणे तेरह, ये दिमाग में बैठा लीजिए, बैठा लीजिए, आने वाले सालों में जल्दी इससे मुलाकात होगी। मे भी हो सकता है दो हज़ार चौबीस में भी मुलाकात हो जाए, किसी ना किसी तरीके के क्वेश्चंस बना देगा, ठीक है, ओके। अभी इस पे और चर्चा करेंगे क्या क्वेश्चन बना सकते हैं। फिलहाल एक दो हज़ार बीस का क्वेश्चन देखते हैं। लोग कहते हैं कोई रिपीट नहीं होता कॉन्सेप्ट, होता है लेकिन वो अलग फॉर्मेट में हो जाता है। जैसे इसकी बात मैंने बोला कि ऐसा नंबर दिख गया, जहां भी दिख जाए मेरे भाई, कि जैसे वहां दिखा था X Y Z X Y Z, मतलब ऐसा रिपीटिशन नंबर दिख जाए, या आपको फ्यूचर में कभी ऐसा भी दिख जाए चार पांच छह चार पांच छह, मतलब ये समझ लेना कि भाई मेरे चार पांच छह चार पांच छह मतलब चार पांच छह जैसे ही कॉमन लेंगे तो ये एक हजार एक आ जाएगा। ये हमेशा गांठ बांध के रख लीजिए, ये आए हुए क्वेश्चन है और आगे भी आएंगे, ओके। तो ये जैसा ही हमने देखा, ये क्वेश्चन बड़ा खतरनाक था, लेकिन जैसा ही मैंने इसको देखा, इसको जैसे ही देखा, मतलब मेरे दिमाग की बत्ती खुल गई। अब ये है क्या, कौन सा फॉर्मेट फॉलो करता है कि जैसे हम ए बी सी कॉमन लेते हैं, देखो इसको लिख सकते हैं ना, ए बी सी जैसे ही कॉमन लिया, इसको लिख सकते हैं जैसे ए बी सी था, ए बी सी था, मैंने अभी आपको बताया कि ए बी सी जैसे ही मैं कॉमन लूंगा मेरे भाई तो ये एक हज़ार एक हमारा यहाँ पे ऐसे निकल जाएगा, ठीक है। मतलब ए बी सी सेम वही फॉर्मेट है, ए बी सी यहाँ चिपका दीजिए, एक हज़ार एक चिपका दीजिए, ठीक है, ओके डन है। अब देखो डी के सामने, डी के सामने एक है और ई के सामने जीरो है, मतलब डी की वैल्यू, डी की वैल्यू वन हो गई और ई की वैल्यू जीरो हो गई। डी की वैल्यू वन और ई की वैल्यू जीरो, कौन सा हो गया, सी पार्ट हमारा आंसर आ गया, ठीक है। ये आया हुआ क्वेश्चन था। अब सवाल ये उठता है कि सर ठीक है, अभी तक तो आपने बता दिया कि ये आया हुआ क्वेश्चन है, इन फ्यूचर इस क्वेश्चन का क्या यूज कर सकते हैं, कैसे हम इससे आगे सीख सकते हैं कि और भी क्वेश्चंस आ सकते हैं। तो जरा देखो, एक्चुअली मैं इस फॉर्मेट को बताता हूं। देखो जैसे ए बी, जैसे मान लो था ना कि दो तीन चार का मैं मल्टीप्लाई करता हूं एक हजार एक से, थोड़ा एक बार समझते हैं इस बात को।
अगर इसको मल्टीप्लाई करेंगे, एक से मल्टीप्लाई ऐसे बचपन में करते थे ना, एक से मल्टीप्लाई चार हो गया, तीन हो गया, दो हो गया, ठीक है। फिर जीरो से करेंगे, एक डिजिट छोड़ के जीरो आ गया, जीरो से करेंगे ये जीरो, फिर जीरो से इसमें मल्टीप्लाई जीरो, फिर इसमें मल्टीप्लाई जीरो, ऐसे ही होता था। फिर इसका जीरो से करेंगे मल्टीप्लाई जीरो जीरो और फिर जीरो हो गया, ठीक है। फिर एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो फिर आ गया, एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार तीन दो आ गया, ऐसा आ गया। फिर यहाँ पे चार आ गया, यहाँ तीन आ गया, दो आ गया, फिर चार आ गया, तीन आ गया, दो आ गया, ठीक है। तो चार तीन दो चार तीन, देखो चार तीन दो, सॉरी दो तीन चार, दो तीन चार, देखो फिर रिपीट हो गया। मतलब एक हजार एक से अगर मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा। इन फ्यूचर इस, इस फॉर्मेट का भी क्वेश्चन दिख सकता है कि अगर मान लो इसमें मल्टीप्लाई कर दूं मैं, इसमें मल्टीप्लाई कर दूं मैं किसी नंबर का, मान लो दो तीन चार का ही, तो इसका क्या रिजल्ट आएगा, इसका आएगा दो तीन चार, दो तीन चार और दो तीन चार आ जाएगा, ठीक है। इसका क्या रिजल्ट आएगा, दो तीन चार, दो तीन चार, दो तीन चार आ जाएगा। एक बार देख लीजिएगा, इस तरीके का भी फॉर्मेट आ सकता है आपके पेपर में, ओके, ठीक है, डन है मामला, ओके। तो ये फॉर्मेट भी आ सकता है। अब ये आएगा, इसका मतलब ये नंबर देखो तीन का मल्टीपल है, तीन का मल्टीपल तो कुछ भी करके बना सकता है, तो इस तरीके का भी दिखेगा। तो ये कौन सा होगा, one zero zero one, one zero one zero zero one, इस तरीके का बनेगा, ओके, ठीक है। अब दूसरी बात कि सर ये ठीक है ऐसा आ जाएगा, फिर इससे क्या और सीख सकते हैं कि सर देखिए अब इसमें देखो मेरे भाई, मैंने अभी आपको बताया ना, ये जैसे मैं अगर मैंने लिखा था ये दो तीन चार को अगर एक हजार एक से गुणा किया था तो हमारा क्या बना था, दो तीन चार दो तीन चार बना था। अगर इस तरीके का दे दे या इसकी जगह एक्स वाई जेड और एक्स वाई जेड ऐसा कुछ दे दे, तो इसमें आपको क्या करना है मेरे भाई, जरा ध्यान से देखिए। इसमें आपको सिंपल एक बात समझनी है, एक पैटर्न फॉलो करना है कि ये मैंने बताया था ये क्या था, सात गुणे ग्यारह गुणे तेरह। अब देखो हो सकता है इन फ्यूचर इससे कुछ ना कुछ क्वेश्चन पूछ दे, मतलब उस फॉर्मेट का बना के और इससे कुछ फैक्टर थ्योरम का क्वेश्चन पूछ दे, या बोल दे कि तीन लगातार अभाज्य संख्याओं का मल्टीप्लीकेशन और इनका सम क्या है इकतीस है, तो ये तीन लगातार अभाज्य संख्या है, ओके, तीन लगातार अभाज्य संख्या है और इनका सम भी इकतीस आ रहा है, इसका मतलब ये भी, ये भी मेरे भाई अभाज्य, तीन लगातार अभाज्य संख्याओं का गुणनफल और उनका सम भी अभाज्य संख्या आता है, इस तरीके का कुछ बना के दे दे, तो ये ध्यान रखिएगा इसका मल्टीप्लीकेशन एक हजार एक आता है, ठीक है। हालांकि इस तरीके का और भी बन सकता है, हो सकता है उसमें बोल दे कि पहली संख्या उसमें, उसमें से एक संख्या सात है, तीन लगातार अभाज्य संख्याओं का, अ, सम और, अ, उनका सम और उनका गुणनफल उनका गुणनफल और उनका सम हमेशा अभाज्य संख्या है। गुणनफल तो अभाज्य संख्या नहीं होगा, तीन लगातार अभाज्य संख्या, उनका सम अभाज्य संख्या है और उसमें से एक संख्या सात है, ऐसा बोल देगा। तो देखो सात होगा तो हो सकता है लगातार संख्या है तो सात से पहले वाली होंगी, तो हो सकता है ऐसा पैटर्न बने कि मान लो तीन पांच सात, अगर इनको जोड़ेंगे इनको जोड़ेंगे तो पांच सात बारह, बारह और ये हो गया हमारा पंद्रह, ये अभाज्य नहीं है। हो सकता है ऐसा हो जाए पैटर्न कि पांच सात, ऐसा सात को लेते हुए एक संख्या सात में बोल दूं, सात को लेते हुए मान लो अगला हो गया ग्यारह, तो ये जोड़ेंगे तो हमारा कितना आ जाएगा पांच और ये हमारा आ जाएगा पांच और सात, पांच और सात, पांच और सात बारह, बारह और ग्यारह हो गया तेईस आ गया, ठीक है, बारह ग्यारह तेईस, तो ये भी एक अभाज्य हो रहा है। तो हो सकता है इसमें ऐसा बोल दे कि ये वाला बोल दे, ठीक है, हो सकता है आपका ग्यारह एक संख्या ग्यारह ऐसा बोल दे, ओके। तो कुछ ना कुछ अपने दिमाग में पैटर्न बैठा रहेंगे तो हो जाएगा, ठीक है, कुछ ना कुछ पैटर्न बैठा रहेंगे तो हो जाएगा, कुछ भी पूछ सकता है। तो ये तीन लगातार अभाज्य संख्या, ये ध्यान रखिएगा, ठीक है, सात गुणे ग्यारह गुणे तेरह हो गया। अब बनाने वाला क्वेश्चन तो कुछ भी बना सकता है, समझ पा रहे हैं आप, ओके। तो ध्यान रखिए, हालांकि इस एक संख्या सात है तो इससे फिल्टर नहीं हो पाया, क्योंकि अगर तीन तीन पांच सात लिया तो चलो ये तो पंद्रह आ गया, लेकिन पांच सात ग्यारह ले लिया तो ये तेईस आ गया, मतलब ये भी पैटर्न हो सकता है, ये भी पैटर्न हो सकता है। तो हो सकता है फिल्टर एक संख्या ग्यारह लेके देख लेते हैं, एक संख्या ग्यारह हो तो ग्यारह के पहले वाले हो सकता है पांच सात और ग्यारह, तो वो भी ठीक है, पांच सात ग्यारह, इससे भी नहीं हो सकता है। तेरह वाला लेके चले पैटर्न, तो तेरह तेरह के साथ ये वाला है, तेरह के बाद वाला ग्यारह तेरह और सत्रह, ग्यारह तेरह सत्रह तीस और इकतालीस, ये भी हो रहा है। तो कुछ और वो पैटर्न बना सकता है, ओके ओके। तो ये ध्यान रखिएगा आप लोग एक बात पैटर्न बना के। और इससे और क्या सीखने वाली बात है, तो ये one zero zero one zero zero one इस तरीके का भी पैटर्न बन सकता है, ओके ओके डन है मामला। लेकिन अगर मैंने बोला, अभी आपसे मैंने एक बात बोला ना कि उनका सम और तीन लगातार अभाज्य संख्या उनका सम हमेशा थर्टी वन आ रहा है, मतलब इसमें कोई ऐसा कंडीशन बना के नहीं हो पा रहा, क्योंकि देखो अगर सात, उसमें मैं बोल दूं कि एक संख्या सात है, हो सकता है ऐसा बोल दे कि उसमें से एक संख्या है सात है और दूसरी संख्या तेरह है, एक संख्या तेरह है, एक सात एक तेरह है, तो हो सकता है उसमें इस तरीके का पैटर्न बन जाए, बोल देगा एक संख्या सात है दूसरी संख्या तेरह है, तो अब तीसरी संख्या अपने आप हो जाएगी ग्यारह होगी इनके बीच का, क्योंकि लगातार है। तो उस हिसाब से आ, कुछ और फ्रेम कर दे कि इनका मल्टीप्लीकेशन है, तो उनका आ, उसके बाद से बोल दे कि इनको गुणा करके एक संख्या बनाएगी, उसको फिर से दो तीन चार से गुणा की गई संख्या बनाई गई, ओके, तो वो संख्या क्या आएगी, ओके, कुछ भी पूछा जा सकता है इसमें, तो ध्यान रखिए, ओके, इस बात का। डन है मामला, ठीक है, बढ़े आगे।
ये पैटर्न हो गया। और जाते जाते मैं आपको एक क्वेश्चन और करा जाता हूं, ये क्वेश्चन जरा देखिए, ये 2020 का है। जाते जाते एक वैसे मिसलेनियस क्वेश्चन करा के चला जाता हूं। कह रहा है इसमें कि एक शिक्षक और तीन छात्रों की औसत आयु दे रखा है 20 वर्ष है। यदि तीनों छात्रों की आयु समान है तो शिक्षक व प्रत्येक छात्र की औसत आयु का अंतर ज्ञात करें, ठीक है। का अंतर 20 है, का अंतर 20 है, का अंतर 20 है, ठीक है, तो शिक्षक की आयु कितनी होगी, ओके। हाँ, ये बात ध्यान रखिएगा, मैं बार बार बोल रहा हूं, हो सकता है ये क्वेश्चन पूछ दे ऐसा, ये कोई जस्टिफिकेशन नहीं हो पाया यहाँ पे कि उनका लगातार संख्याओं का ये वाला, लेकिन हो सकता है कुछ भी करके अब कंडीशन बनाई जा सकती है, समझ गए, कंडीशन बनाई जा सकती है, ओके, कंडीशन बनाई जा सकती है, या ऐसा भी कंडीशन बन सके कि लास्ट वाले किनारे वाले सबसे बड़े सबसे छोटे का सम बीस हो, ऐसा कुछ भी कंडीशन बना के और एक और फिल्टर कर दिया जाए, उनका सम बीस हो और उनका, उनका गुण, उनका योग इकतीस हो, या ऐसा बोल देगा उनका योग एक अभाज्य संख्या हो, तो कौन कौन सा हो सकता है, कुछ भी हो सकता है, समझ गए। तो ये ध्यान रहे, डन है मामला। तो एकदम अच्छे से इसको पैटर्न बना लीजिए। हालांकि इसमें से एक संख्या सात मान के कोई पैटर्न नहीं बन पाया था, ओके, क्योंकि ऐसे में कई पैटर्न बन गए थे, तो ये तो मुश्किल है ऐसा पैटर्न, ओके। लेकिन फिलहाल ऐसा हो सकता है कि किनारे वाले दोनों या बड़े सबसे बड़े सबसे छोटे का योग दे दे, फिर उसके बाद से कुछ और बोले, लेकिन इसका कहीं ना कहीं सेंटर बना के क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। चलिए आते हैं हम अपने इस वाले क्वेश्चन पे, ओके। हाँ जी, ये देखिए, एक शिक्षक और तीन छात्रों की औसत आयु दे रखा है बीस वर्ष। यदि तीनों छात्र समान आयु के हों तो शिक्षक व प्रत्येक छात्र की आयु का अंतर दे रखा है बीस, तो शिक्षक की आयु ज्ञात करें। बड़ा क्वेश्चन सिंपल है, कह रहा है यदि तीनों छात्रों की आयु समान है, मतलब तीनों छात्र मान लो स्टूडेंट एस, पहला भी एस है, दूसरा भी एस है और तीसरा भी एस है, ठीक है, समान है तो एस एस मान लिया। अब देखो टीचर प्लस ये तीनों student S plus S plus S कितना आ गया, तो ये दे रखा है मेरे भाई कितना, बीस वर्ष। अच्छा एवरेज बीस वर्ष है तो चार लोगों का एवरेज कैसे निकालते हैं, बटे चार करेंगे, ओके, चार को इधर ले जाएंगे तो इंटू का फोर कर देंगे, तो ये हमारा टोटल अस्सी हो गया तीनों मिला के, ठीक है। तो कुल मिला के टीचर प्लस का थ्री स्टूडेंट किसके बराबर हो गया, अस्सी आ गया, ओके। फिर उसके बाद से कह रहा है कि यदि प्रत्येक छात्र, टीचर और प्रत्येक छात्र, मतलब टीचर का और प्रत्येक छात्र, मतलब टीचर में से छात्र, किसी भी एक छात्र का, प्रत्येक छात्र का मतलब किसी भी एक छात्र का अगर घटा देंगे तो ये अंतर दे रखा है बीस साल, ये बीस हो गया, ओके। जब ये बीस हो गया तो बस इसको क्या करेंगे, बस बड़े वाले में से छोटे वाले को घटा देंगे ऊपर, तो ये घटाएंगे तो ये माइनस हो जाएगा, ये प्लस हो जाएगा, ये माइनस हो गया, तो टी से टी कैंसिल हो गया, तो बचा कितना, फोर एस हो गया किसके बराबर, अस्सी में से बीस गया तो साठ हो गया, तो एस की वैल्यू आ गई पंद्रह आ गई। जब एस की वैल्यू पंद्रह आ गई, चार से डिवाइड कर देंगे। हमसे पूछा है स्टूडेंट की एज, तो टीचर माइनस स्टूडेंट ये बीस आया था आपके पास, ओके।
जिसमें स्टूडेंट रख देंगे पंद्रह, तो टीचर माइनस पंद्रह हो गया बीस के बराबर, तो इस टीचर की वैल्यू कितनी होगी, पंद्रह बीस हो गया, पैंतीस आ गया, तो ये पैंतीस साल का टीचर हो जाएगा, ठीक है, पैंतीस साल का। फिलहाल और भी बात बता दूं मैं आपको, अगर आप प्रीलिम्स इंटरव्यू तक के बैच StudyIQ की एक बेहतरीन टीम के साथ अगर प्रीलिम्स इंटरव्यू तक का सफ़र तय करना चाहते हैं तो आपके लिए ये बैच है और ये 26 अप्रैल को कक्षाएं इसकी प्रारंभ हो रही है। अब इसमें इस बैच की खासियत है कि 18 किताबों के साथ, हाँ जी हाँ, 18 किताबों के साथ अब ये बैच अवेलेबल है। ओके, आपको बुक वगैरह अलग से लेने की जरूरत नहीं है, तो इस बैच में इनरोल कर सकते हैं। और इनरोल करने के लिए और इसमें मैक्सिमम डिस्काउंट पाने के लिए, मैक्सिमम या कहो कि सबसे ज़्यादा डिस्काउंट पाने के लिए आप V T live code use करें तो ये आपको मिल जाएगा ये, ठीक है। 29999 पे ये बैच अवेलेबल हो जाएगा। ओके, VT live code जैसे यूज करेंगे, ओके, मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा। अब देखिए यहाँ पे इस बैच की खासियत है कि इसमें CSAT आपको अलग लेने की जरूरत नहीं है, CSAT इसी में इंक्लूड होता है, CSAT को अलग से लेने की जरूरत ही नहीं है, CSAT इसी में पढ़ाया जाएगा। ओके, और सुबह का बैच है, मॉर्निंग का अगर आ, बहुत सारे स्टूडेंटों की क्वेरी आती है कि सर मॉर्निंग का बैच कोई हो तो बताइए, तो मॉर्निंग का बैच आ गया है, तो इस बैच में एनरोल करिए। और आपको और डिटेल जानकारी चाहिए तो आप एप्लीकेशन पे जाएंगे, StudyIQ application play store से डाउनलोड करके वहां देखेंगे तो आपको ये बैच दिख जाएगा, बाकी डिटेल पीडीएफ फॉर्म में वहां मिलती है। कोई डाउट हो तो आप फोन कर सकते हैं इंक्वायरी नंबर पे। बाकी परचेज करते समय कोड का देख लीजिएगा। ओके, अगर उसके बाद भी कोई दिक्कत होगी तो आप मेरे को भी रीच आउट कर सकते हैं, या कोई डाउट्स वगैरह मैथ्स के रिलेटेड पूछना है, Vineet V I N E E T Vineet dot Tiwari at the rate study I Q dot com, study I Q dot com, ये मेरा ईमेल आईडी है, इस पर आप मेल कर सकते हैं। और मेरा टेलीग्राम चैनल है Vineet Tiwari maths, V I N E E T Vineet Tiwari maths है। ओके, इससे भी आप जुड़ सकते हैं, ठीक है, इससे जुड़ सकते हैं। ओके, और जल्दी ही आपकी कक्षाएं लेन थोड़ा सा ड्यूरेशन बढ़ा दूंगा मैं, थोड़ी पेड बैच वगैरह में थोड़ी व्यस्तता है, इस कारण आपका ड्यूरेशन नहीं बढ़ पा रहा है, लेकिन जल्दी ही मैं बढ़ा दूंगा। और उसके बाद से मैं आपको बता दूं मैराथन भी बहुत जल्दी दूसरी मैराथन टू भी लेके आऊँगा। मैराथन वन जो लोग नहीं देखे होंगे जाके एक बार देखिए, इस चैनल पर बहुत शानदार एक मैराथन बारह घंटे की पढ़ा चुका हूँ। ओके, और इस वीक से आपकी पूरी एक घंटे की प्रॉपर क्लासेस स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। अभी के लिए जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं अगली क्लास में।
हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी।